हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 11.4 का क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं क्या है। स्टेटमेंट रीड करेंगे। If each edge of a cube is doubled, अगर किसी क्यूब की एज को क्या कर दिया जाए, डबल कर दिया जाए, तो फर्स्ट पार्ट के अंदर क्या है, how many times will its surface area increase, तो उसका सरफेस एरिया कितने टाइम्स इंक्रीज हो जाएगा। सेकंड पार्ट में है how many times will its volume increase, तो उसका वॉल्यूम कितने टाइम्स इंक्रीज हो जाएगा। अब देखो एक क्यूब बना लेते हैं हम, यहाँ पे हमारे पास मान लिया क्या है, ये एक क्यूब है, ये बन गया हमारा क्यूब। अब उसने क्या कहा है, अगर इसकी लेंथ एल है तो इसकी लेंथ को क्या कर दें, डबल कर दें। देखो ऐसे कर दें, मान लिया हमने क्या कर दिया, एक बड़ा क्यूब बना लिया, ये बन गया हमारा कोई बड़ा क्यूब। तो इसकी लेंथ जो होगी, अब क्या कर दिया हमने, एल से टू एल, ठीक है। तो हमने ये बताना है कि सरफेस एरिया इसका कितना ज़्यादा बढ़ जाएगा या फिर वॉल्यूम दूसरे पार्ट में कितना ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट पार्ट लेते हैं इसका, लेट एज ऑफ क्यूब, हम एज्यूम कर लेते हैं क्या मानी है हमने, एल, ठीक है। तो सरफेस एरिया ऑफ क्यूब क्या होगा हमारा, पहले के अंदर सरफेस एरिया की बात कही है, तो सरफेस एरिया ऑफ क्यूब उसको डिनोट कर लेते हैं हम एस से। एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा, six L square. Surface area का यही फॉर्मूला होता है, सिक्स इंटू एल स्क्वायर। ये आ गया हमारा इस क्यूब का सरफेस एरिया। अब क्या किया, लेंथ को डबल कर दिया। अब यहां पे क्या हो जाएगा, edge of cube after double, double करने के बाद एज क्या हो जाएगी हमारी, टू एल। तो surface area of new cube, new cube का सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, कोई अलग सरफेस एरिया आएगा, S dash is equal to formula क्या होगा, सिक्स इंटू साइड का स्क्वायर होता है। साइड अब कितनी हो चुकी है हमारी, टू एल, तो क्या लिखेंगे, टू एल का स्क्वायर। समझ में आई आपको बात? देखो पहले एल साइड थी तो सिक्स एल स्क्वायर था, अब साइड कितनी होगी, टू एल, तो एल की जगह क्या रख देंगे, टू एल का स्क्वायर। तो क्या हो गया यहाँ पे, सिक्स मल्टीप्लाई टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर एल स्क्वायर, ठीक है। तो एस डैश जो आ गया वो क्या आ गया, six into four L square. और एस डैश को मैं क्या लिख सकता हूँ, फोर को आगे इंटू में सिक्स एल स्क्वायर लिख सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो ध्यान से, सिक्स एल स्क्वायर किसके इक्वल था, एस के, तो यहाँ पे क्या लिख सकता हूं मैं, S dash is equal to four times of S. मतलब पहले सरफेस एरिया एस था, अब नया सरफेस एरिया क्या आया है, फोर टाइम्स एस, मतलब चार गुना आया है, फोर टाइम्स इंक्रीज हो गया। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, new surface area is increase by 4 times, मतलब 4 गुना इंक्रीज हो गया। पहले एस था, अब कितना आया है S dash, 4 times of S, मतलब 4 गुना हो गया हमारा पहले वाले का। तो इसको लिख देंगे इस तरीके से। नेक्स्ट बात करते हैं हम वॉल्यूम की। तो वॉल्यूम के अंदर क्या करेंगे हम, वॉल्यूम सेकंड पार्ट में वॉल्यूम ऑफ क्यूब कैसे निकलता है हमारा, V is equal to side का क्यूब होता है, साइड कितनी है पहले वाले की L, तो कितना हो जाएगा L cube. ठीक है, volume of cube, volume of new cube, new cube के अंदर मान लिया वॉल्यूम क्या है V dash, अब साइड कितनी होगी टू एल, तो क्या करेंगे टू एल का क्यूब, तो कितना आ गया 2 का क्यूब क्या होगा टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट एल की पावर 3। ठीक है, तो we dash आ गया हमारा एट एल की पावर 3, और एल की पावर 3 किसके इक्वल है वी के, तो we dash जो आ गया वो क्या आ गया 8 टाइम्स ऑफ we. तो पुराना वॉल्यूम तो वी था, नया वॉल्यूम क्या आ गया 8 टाइम्स ऑफ we. तो यहां पे क्या लिख देंगे, new volume is increase by कितने टाइम्स, 8 टाइम्स। 8 टाइम्स से क्या हो गया अब increase. These are the answers. I hope आपको अच्छे से क्लियर हुए होंगे। कोई डाउट अगर आपको लगता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 8। इसका क्वेश्चन नंबर 8 की स्टेटमेंट देखते हैं क्या है। Water is pouring into a cuboidal reservoir at the rate of 60 litre per minute. उसने क्या कहा है, एक क्यूबोइडियल रिजर्वोयर है, रिजर्व, रिजर्वोयर मतलब एक शेप है हमारे पास, कोई भी हमारा बर्तन हो सकता है या फिर कोई भी हमारे पास शेप हो सकती है, क्यूबोइडियल टाइप की है, उसके अंदर पानी भरा जा रहा है। कितनी स्पीड से, 60 लीटर पर मिनट, एक मिनट के अंदर 60 लीटर पानी उसके अंदर डल रहा है। ठीक है, if the volume of reservoir is 108 metre cube, अगर वॉल्यूम ऑफ रिजर्वोयर जो है वो क्या हो 108 मीटर क्यूब हो, तो find the number of hours it will take it full the reservoir. तो हमें उस रिजर्वायर को फुल करने में कितना टाइम लगेगा। मान लिया ये हमारे पास कोई टैंक है क्यूबोइडियल टाइप, इसके अंदर पानी भरा जा रहा है, ठीक है, और जो पानी की स्पीड है वो क्या है 60 लीटर पर मिनट, एक मिनट में 60 लीटर पानी इसके अंदर डल रहा है, और इसका टोटल जो वॉल्यूम है वो कितना है हमारा 108 मीटर क्यूब। तो इसको पूरा भरने में कितने आवर लगेंगे हमें, कितने आवर का टाइम लगेगा। तो चलिए देखते हैं, हम वॉल्यूम ऑफ रिजर्वोयर लिखते हैं क्या है। वॉल्यूम ऑफ रिजर्वोयर किसके इक्वल है 108 मीटर क्यूब, और रेट जो है हमारा रेट ऑफ वाटर वो है हमारे पास 60 लीटर पर मिनट। कितना है? 60 लीटर पर मिनट। अब देखो यहाँ पे वॉल्यूम जो है मीटर क्यूब में है और रेट ऑफ वाटर है लीटर में, तो हमें क्या करना पड़ेगा, वॉल्यूम ऑफ रिजर्वॉयर को सबसे पहले हमें लीटर में चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, we know 1 metre cube किसके इक्वल होता है हमारा, 1000 लीटर के। तो टोटल वॉल्यूम कितना बन गया हमारा रिजर्वॉयर का, तो वॉल्यूम ऑफ रिजर्वॉयर कितना आ गया, 108 मल्टीप्लाई 1000, तो कितना आ गया 108 और ट्रिपल जीरो लीटर। ठीक है, इतने लीटर आ गया हमारा। अब हमने देखो आंसर जो निकालना है वो किस में निकालना है, आवर के अंदर निकालना है। किसके अंदर निकालना है, आवर के अंदर। तो रेट ऑफ वाटर देखो, रेट ऑफ वाटर क्या था, 60 लीटर पर मिनट। ये क्या था, 60 लीटर पर मिनट। हमने इसको आवर के अंदर चेंज करना पड़ेगा, तो क्या करना पड़ेगा, एक मिनट में तो 60 लीटर है, तो एक आवर में कितना हो जाएगा, एक आवर के अंदर कितनी मिनट होती है, 60 मिनट, तो इसको क्या करेंगे, 60 से मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, rate of water in hour क्या हो जाएगा, 60 multiply 60 is equal to 3600 litre per hour. कि मतलब एक आवर के अंदर इतने लीटर वो पानी भर देता है। और टोटल भरना कितना है हमने, ये इतना वाटर भरना है। तो हम क्या करेंगे, टोटल आवर निकालने के लिए इसको इससे डिवाइड कर देंगे बस। ठीक है, चलिए देखते हैं कैसे लिखेंगे इसको। Total time to fill the reservoir, reservoir किसके इक्वल हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ रिजर्वोयर अपॉन में क्या आ जाएगा, रेट। रेट मतलब कितनी स्पीड से पानी डल रहा है, तो किसके इक्वल आ जाएगा, वॉल्यूम ऑफ रिजर्वोयर कितना है हमारा, 108000 अपॉन में रेट कितना है हमारा आवर में 3600। टू जीरो से टू जीरो कैंसिल आउट, 36 से इसको डिवाइड करते हैं 3 और ये जीरो एज इट इज, तो कितना आ गया 30 आवर, क्योंकि आवर में था ना ये रेट अब, तो 30 आवर के अंदर क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा रिजर्वोयर हमारा कंप्लीटली फिल हो जाएगा। I hope आपको अच्छे से क्लियर हुआ है। एक बार थोड़ी सी रिवीजन ले लेते हैं इस क्वेश्चन की। सबसे पहले वॉल्यूम हमें गिवन था 108 मीटर क्यूब और रेट ऑफ वाटर गिवन था 60 लीटर पर मिनट। ये तो हमें गिवन चीज थी, सबसे पहले लिख लेनी है। अब बात करते हैं, हमने देखा कि हमारा जो वाटर जा रहा है वो तो लीटर में है, वॉल्यूम हमें मीटर क्यूब में गिवन है, तो चेंज करना पड़ेगा हमें। तो 108 को क्या किया मैंने, लीटर के अंदर चेंज कर लिया, तो वॉल्यूम ऑफ रिजर्वोयर कितना आ गया हमारे पास, ये आ गया।
ठीक है, उसके बाद क्या करना है, रेट ऑफ वाटर निकालना है। अब ये तो मिनट में है, हमने आवर के अंदर निकालना है तो इसको भी आवर में चेंज करना पड़ेगा। तो एक आवर के अंदर 60 मिनट होती हैं, तो टोटल पानी जो है टैंक के अंदर कितना चले जाएगा एक आवर में, 60 इंटू सिक्सटी मतलब 3600 लीटर जाएगा एक आवर के अंदर। और हमें पहुंचाना कितना है, इतना पानी। तो एक घंटे के अंदर, 1 आवर के अंदर इतना जा रहा है, तो इस इतना पानी पहुंचाने में कितना टाइम लगेगा, इसको इससे डिवाइड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, total time is equal to क्या आ जाएगा, वॉल्यूम, टोटल वॉल्यूम अपॉन में एक आवर में जितना जा रहा है, इसको डिवाइड कर लेंगे तो कितना आ गया, 30 आवर। तो 30 आवर के अंदर क्या होगा, ये पूरा का पूरा टैंक के फिल हो जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट अगर आपको लगे तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने क्लासमेट्स को जरूर शेयर करें, क्योंकि आने वाली क्लासेस की वीडियो आपको इस चैनल पे मिल जाएंगी। Thank you students for your love and support. Thanks.